बोरेंच के कड़ोता गाम के शहीद अंकुस ठाकुर के समार्क निर्मान जमिती के देर शाम हुई बैठे के बाद कॉंग्रेस पार्टी ने ही माचल रेजिमेंट की मांग केंदर सरकार से करने लगी है। के साथ मीटिंग की और कहा कि समार्क का निर्मान कार्याद जगा फाइनल होते ही शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि समार्क में निर्मान के लिए पार्टी आम जनता का स्तेहोग भी मांगेगी। है तेजी से शुरू होते हैं अब ही देखते हैं उसका आत्रण में एस्टिमेंट की है, वो बनाएगे। सारा वहां आर्किटेट को लिए जाके सारा देखने कितना है। लेकिन हमारा ये प्रयास है कि इसमें हम जो है आम लोगों को जोगे। क्योंकि मैंने अपने ब्लॉग कॉमेस कमिल्टी के जो अमारे स्थानी अजर्श हैं दुन्याद सब उनको मैंने कहा है कि आप इसमें सब लोगों का जोग जाने हैं। राठोर ने कहा कि इस परदेश के लोगों को देश के खातिर बहुत अधिक बलदान रहा है और भारी संख्या में परदेश के युबा भारती सेना में अपनी सेवाएं दे रहे हैं और देश की रक्षा में सहादत पा रहे हैं। उन्होंने कहा कि बाजबा रास्टिय देक्ष के अलावा केंद्री बितराजय मंत्री अन्रप ठाकुर को ही माचल रेजिमेंट की मांग को पूरा करवाने के परदेश दर्कार की मदद के लिए आगया ना चाहिए। और इस समय तो भारतिय जन्ता पार्टी के जो परदेश दर्क्ष के रहने वाले यहां से केंद्री मंत्री भी है। तो इस वक्त मुझे लगता है कि एक बहुत अच्छा मौका है। कॉंग्रेस पार्टी पूरा स्योग करेगी, कॉंग्रेस पार्टी जोए सरकार के साथ खड़ी रहेगी, रुख्या मल्की के साथ खड़े रहेगी, इस मांग को लेके की हिमाच्या रेजिमेंट की स्ताथनों है। बही परदेश में पंचायत पर नगर निकायों के चुनाबों को पार्टी संबल पर करवाने के प्रशन पर आठोर ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी का मानना है कि नगर निगम पर नगर पालिकाओं के चुनाब पार्टी चिन पर होने चाहिए लेकिन पंचायतों के चुनाब में पार्टे चिन के लिए भी सभी पार्टियों को पहले अपने स्थर पर बातचीत के बार सरकार के साथ बैठ कर आम सहमती बनानी होगी लेकिन जहां तक पंचायतों की बात उसके लिए मुझे रखता है कि हम संगर्षन के अंदरा उस वाद की चप्चा करने के बाद किसी निश्वर्ष पर पहुं सकते और सर्कार सम्लों उसे बात करने हैं